हेलो स्टूडेंट्स, सो आज हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं जो कि कंफ्यूजिंग लगता है हम लोगों को बहुत सी बार कि do, does और डिड, इनका यूज़ वो है जो हमें मतलब किस तरीके से हमें इन्हें यूज़ करना है सेंटेंसेस के अंदर। कंफ्यूज हो जाते हैं, डू की जगह डज लगा देते हैं, डज की जगह डू लगा देते हैं, डिड के साथ कोई और ही वर्ब की फॉर्म लगा देते हैं। बहुत गलतियां हम इनमें करते हैं। तो ये जो कन्फ्यूजन है वो आज हम इस वीडियो के अंदर क्लियर करेंगे कि किस तरीके से प्रॉपर सेंटेंस फॉर्म कर सकते हो आप इनसे रिलेटेड, कहाँ कहाँ ये यूज आते हैं और रूल्स क्या हैं जो कि हमें फॉलो करने होते हैं इन्हें यूज करते टाइम। क्लियर हो गई ये बात। अब do, does और जो डिड होता है ये क्या होता है, एक तो ये ऑक्सिलरी वर्ब जो कि हेल्पिंग वर्ब भी हम इन्हें बोलते हैं, उनकी तरह भी यूज होते हैं, और ये होते हैं हमारे एक्शन वर्ब की तरह भी यूज। ये बात तो आप जानते हैं, दोनों वर्ब की तरह ये यूज होते हैं। सो अब इनका क्या क्या इनमें ऐसी चीज़ है, इनका मतलब क्या है, क्या यहाँ पे सीन चल रहा है जो हमें पता होना चाहिए कि क्यों हमें इनमें कंफ्यूजन होता है। अब हम अगर बात करें present tense और पास्ट टेंस की, तो do, does और did. Do और डज का तो क्या है कि ये दोनों तो यूज होंगे हमारे प्रेजेंट सिंपल टेंस के अंदर, ठीक है, और जो डिड है वो हमारा यूज होगा पास्ट सिंपल टेंस के अंदर। फॉर्मूला दोनों के लिए सेम रहेगा। पास्ट सिंपल में यूज कर रहे हो डिड को तो भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ ऑब्जेक्ट लिखोगे, और अगर प्रेजेंट सिंपल में यूज कर रहे हो तो भी do does के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आप ऑब्जेक्ट लिखोगे। तो फॉर्मूला देख लिया आपने, दोनों का सेम है, डिड के लिए भी और do does के लिए भी। अब हमें पहचान कैसे करनी है कि हमें ये लगाना कहाँ पे है, तो मैंने यहाँ पे हिंदी में पूरा ये वीडियो बनाया है ताकि आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाए। ऐसे वाक्यों में क्रिया के बाद, क्रिया मतलब वर्ब, ठीक है, वर्ब के बाद ही तो का यूज हो, वह बोध होता है कि कार्य पर बहुत ज्यादा जोर दिया जा रहा है। जब हम कोई भी एक्शन के ऊपर बहुत ज्यादा जोर देते हैं कि ये काम तो होता ही है, मैं तो ये करता ही हूँ, मतलब ही तो यूज होना चाहिए लास्ट में, ता वाला जो चीज होती है ना वो आपके सेंटेंस के एंड में आनी चाहिए। उसके बाद क्या पता होना चाहिए कि अगर आपको सामने वाले इंसान से कोई भी प्रश्न करना है, मतलब कोई भी क्वेश्चन करना है, तो आप सेंटेंस के अंदर डू और डज का यूज करोगे। अब डू और डज का यूज कब करोगे? सब्जेक्ट से पहले। डू और डज का यूज सब्जेक्ट से पहले करोगे तो वो क्वेश्चन वाला सेंटेंस, इंटेरोगेटिव सेंटेंस बन जाएगा। डू का यूज जो होता है मेनली सबसे पहले क्वेश्चन, इंटेरोगेटिव सेंटेंस बनाने के लिए, नेगेटिव सेंटेंस बनाने के लिए, या फिर एम्फेसिस बताने के लिए किसी चीज पे, इन तीनों चीजों के लिए वो यूज होता है। क्लियर? अब हम ये सोचते हैं कि क्या जो होता है ना उसका मतलब तो व्हाट होता है, तो हम डू क्यों यूज करते हैं? तो व्हाट का मतलब तो क्या होता है वो तो हम मान गए, पर याद रखने वाली बात क्या है कि जहां पर भी वाक्य के मतलब सेंटेंस के स्टार्टिंग में ही क्या आ जाए, मतलब जो सेंटेंस है वो व्हाट से मतलब क्या से ही शुरू हो, तो वहां पे व्हाट नहीं लगाएंगे, वहां पे हम लगाएंगे हेल्पिंग वर्ब। कैसे सेंटेंसेस होते हैं, जैसे यूजुअली सेंटेंसेस में क्या होता है, जो व्हाट वाले सेंटेंसेस होते हैं कि आज आपने क्या खाना खाया, तो उसमें क्या बाद में आ रहा है, ठीक है। पर जिनमें हम डू लगाते हैं या डज लगाते हैं उसमें जो क्या वाले सेंटेंस होते हैं वो पहले आते हैं। जैसे कि क्या मैंने खाना खाया, क्या मैं खेलता हूँ, क्या मैं सोता हूँ, तो ऐसे जो सेंटेंसेस हैं उनकी स्टार्टिंग do और डज से होएगी। जैसे क्या मैं नृत्य करता हूँ, तो do I dance, what I dance नहीं लिखेंगे अपन यहाँ पे, ठीक है। ये क्लियर हो गया। अब एक एग्जाम्पल देखते हैं अपन। क्या एग्जाम्पल, कि अगर आपको कोई भी सेंटेंस के अंदर ता है आता है तो आप शुरुआत में do does लगाओगे, ये बात हमने देख ली। ता है आना चाहिए, जोर देते हैं किसी भी बात पे तो do does आएगा। उसी तरीके से अगर आपके बोले गए किसी सेंटेंस में ता था आता है, वो तो बात हो रही थी प्रेजेंट की, ता है आ रहा है तो do does use कर रहे थे। अगर आ रहा है एंड में ता था तो हम यूज करेंगे डिड. और अगर पास्ट future tense हमारा रह गया उसका भी एग्जाम्पल देख लेते हैं कि अगर गा आ रहा है, लास्ट में क्या आ रहा है, क्या खाओगे, क्या आप ये करोगे, तो लास्ट में क्या आ रहा है और स्टार्टिंग में आ रहा है क्या, तो हम उसमें विल पहले यूज करेंगे, क्योंकि पास्ट टेंस में कौन सी फॉर्म चलती है, will shall वाली चलती है, हेल्पिंग वर्ब्स। ये बात क्लियर हो गई। ये हमने देख लिया कि कहाँ कहाँ पे हमें do does का यूज करना होता है, वैसे कौन से वाक्य होते हैं जिनमें do does का यूज होता है। अब हम देखेंगे किन के साथ यूज करना है। सबसे पहला है do. Do किन के साथ यूज करना है हमें, we use do when the subject is I, you, we और दे। आई, you, we और दे की बात हो रही है तो do use करोगे। Clear? Do I, do you, do we, do they. Clear हो गई। जैसे कि क्या तुम अंग्रेजी पढ़ते हो, do you study English, या दूसरे मित्र भी तुम्हारे पास आते हैं, do other friends also come to you. क्या मैं बाइक चलाता हूँ, do I drive the bike. Starting में देखो क्या आ रहा है सभी सेंटेंसेस के, तो डू पहले लगा दिया है, ठीक है। अब आप मूव करते हैं आगे वाले पे कि इसके बाद क्या होता है। Does. Does शब्द का इस्तेमाल कैसे करना है। जो Does है वो हम third person singular pronoun that is he, she और इट के लिए यूज करते हैं। वो यूज हो रहा था आई, we, you, दे के लिए, Does use होगा ही, she, it के लिए। मतलब क्या हुआ इसका कि जब हम किसी दूसरे इंसान से किसी तीसरे इंसान के बारे में बात करते हैं तो आप Does use करते हो। एग्जाम्पल के साथ समझते हैं इसे।
क्या शिखा तुम्हारे घर आती है? तो हम क्या कर रहे हैं, दूसरे इंसान से तीसरे इंसान की बात कर रहे हैं। तुम्हारे मतलब दूसरा इंसान, और शिखा जो हो गई वो तीसरा इंसान हो गया। तो does Shikha come to your house. तो पहला रूल ये हो गया, यहाँ पे डू का यूज नहीं करोगे आप जब सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन के बारे में आप बात करते हो, सेकंड पर्सन से थर्ड पर्सन के बारे में आप बात करते हो। तो ये एक छोटी सी टेबल है, इसमें क्या लिखा है, डू किसके साथ है, आई we you दे के साथ, डज किसके साथ है, ही she it के साथ। अब हमें देखना है कि जो क्यों वाले सेंटेंस होते हैं, वाई वाली जो बात होती है, वहां पे do does का यूज किस तरीके से हम करते हैं। जैसे मैं खाना क्यों खाता हूँ, जिस वाक्य के बीच में क्यों शब्द आ जाए वहां पर आपको WH formula लगाना है। What is WH formula? तो WH formula मैंने यहाँ नीचे लिखा है कि सबसे पहले वो जो क्यों वाली बात है वो वहां पे लिखोगे, फिर आप do does लिखोगे, फिर सब्जेक्ट लगाओगे, फिर मेन वर्ब लगाओगे और फिर ऑब्जेक्ट लगा के क्वेश्चन मार्क लगा दोगे। क्योंकि हम किसके बारे में बात कर रहे हैं, इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस के बारे में बात करें, क्यों वाली बात के जो सेंटेंसेस होते हैं उनके बारे में बात कर रहे हैं। एग्जाम्पल से समझो इस चीज़ को। अब जैसे ऊपर हमने ये देखा था ना कि मैं खाना क्यों खाता हूँ, तो यहाँ पे हम मैं खाना क्यों खाता हूँ में क्यों आ रहा है बीच में, और क्वेश्चन मार्क भी है, क्या से शुरू नहीं हो रहा है ये वाला सेंटेंस। तो यहाँ पे क्या करेंगे कि WH formula लगाएंगे। मैं खाना क्यों खाता हूँ, सबसे पहले लिखो why do I eat food, ये वाला फॉर्मूला फटाफट इसमें लगा दो। क्यों वाली बात क्या हो गई, वाई, फिर हमने लगाया डू क्योंकि आई के साथ डू लगता है, ईट the food. Clear है? मैं बस क्यों चलाता हूँ, why do I drive the bus, यही फॉर्मूला अप्लाई करना है। क्यों वाली बात मतलब WH वाले वर्ड्स पहले, फिर do does, फिर सब्जेक्ट, फिर मेन वर्ब और फिर ऑब्जेक्ट के बाद क्वेश्चन मार्क। क्लियर? ऐसे ही मैं पेन क्यों तोड़ता हूँ, why do I break the pen, मैं पानी क्यों पीता हूँ, why do I drink water. इसमें देखो क्या से शुरू नहीं हो रहे, फिर भी हम do use कर रहे हैं ना यहाँ पे। तो ये होता है WH वाले फॉर्मूले से सेंटेंस फॉर्मेशन। ठीक है, अब नेगेटिव सेंटेंसेस के लिए भी हम डू का यूज, डिडंट का यूज और डजेंट का यूज करते हैं। किस तरीके से करते हैं, कुछ नहीं अलग करना है इसमें, सिर्फ उनके साथ नॉट लगा दो। अब हमें देखना है कि प्रेजेंट और पास्ट की अलग अलग हो जाती हैं। पास्ट की हो गई did not और प्रेजेंट की हो गई do not और Does not. Same वही रहेगा, जैसे आई we you दे के साथ हम डू लगा रहे थे तो नॉट उसमें ही ऐड कर देंगे, और पास्ट में डिड लगा रहे थे तो not add कर देंगे। वैसे ही she it के साथ डजेंट और डिडंट। कोई भी सब्जेक्ट हो जो डिड होता है वो सेम ही रहता है हर एक सब्जेक्ट के साथ। ऐसा नहीं है आई के साथ नहीं लग रहा है या ही के साथ नहीं लग रहा है, नहीं, दोनों सारे जो सब्जेक्ट्स हैं उनके साथ ये सेम ही रहता है, डिड ही रहता है, और इनके साथ हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। नेगेटिव सेंटेंस जैसे यहाँ पे बनाया, you do not write a letter, I do not read English. Interrogative बना दिया, do you write a letter, starting do से करी, क्या आप एक लेटर लिखते हैं। Do I read English, क्या मैं अंग्रेजी पढ़ता हूँ।
अब यहाँ एक बहुत इंपॉर्टेंट बात लिखी हुई है, वो आप पढ़ो कि इस टेंस में डू और Does जोड़ा जाता है तभी नकारात्मक और प्रश्नात्मक वाक्य बनते हैं। जब हम इन सेंटेंसेस में डू और Does ऐड करते हैं तभी ये नेगेटिव सेंटेंस और इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस बन सकते हैं। Do formula का यूज बहुवचनकर्ता के साथ और Does फॉर्मूला का यूज एक वचनकर्ता के साथ, मतलब सिंगुलर और प्लूरल। क्योंकि आई we you दे, दे में क्या हो गया, दे जो होते हैं वो प्लूरल हो गए, दे प्लूरल है तो प्लूरल के साथ डू का यूज हो रहा है, और Does जो है वो एक वचनकर्ता, सिंगुलर सब्जेक्ट, ठीक है। और यू जो है, आई और यू, इन दोनों के साथ डू का प्रयोग ही होता है, Does का कभी भी नहीं होता। आई और यू के साथ, ये जो दोनों है इनके साथ डू का ही यूज होगा, Does का नहीं होगा। बहुत गलती करते हैं हम सेंटेंस बोलते टाइम, कभी भी लिखते टाइम I और यू के साथ Does का यूज करते हैं, जो कि सरासर गलत है, नहीं करना है। इनके साथ हमेशा डू का ही यूज होगा। अब एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ मैं इसके अंदर आपको बताना चाहती हूँ कि जब भी कभी ही, she, it, this और दैट का यूज़ हो रहा है सेंटेंस के अंदर, तो जो एस या ES है वो यूज़ होगा तो डू के साथ ही होगा, मतलब जैसे Does हम यूज़ करते हैं। और अगर डू के साथ यूज़ नहीं हो रहा है तो वो वर्ब के साथ यूज़ होगा, वर्ब के साथ वो एस या ES जो है वो यूज़ होगा, जैसे मिक्सेस, क्राइज, ठीक है, इस तरीके से। तो ये और एक इम्पॉर्टेंट बात थी जो मुझे यहाँ पे आपको बतानी थी। अब यहाँ पे मैंने क्या कर रखा है, इस टेबल में बता रखा है, जैसे first person, second person, third person के साथ किस तरीके से डू और Does का यहाँ पे यूज़ होगा। क्लियर? प्लूरल के साथ थर्ड पर्सन की भी बात हो रही है, दे, तो यूज़ क्या हो रहा है, do he use हो रहा है। तो ये चीज़ें जो है थोड़ी बहुत ही आपको ध्यान में रखनी है। ये कुछ और एग्जाम्पल्स हैं, जैसे मैं लिखता ही तो हूँ, वह दौड़ता ही तो है, तो ही तो है जिस पे जोर दिया जाता है ना, वहां पर हम do does का यूज करते हैं। ये एग्जाम्पल्स आफ्टर that did से रिलेटेड पास्ट के में, तो पास्ट में मैंने आपको बताया था कि लास्ट में था आता है, तो था, तो थे, ती थी, ये सारी चीज़ें। जैसे मैं लिखता ही तो था, I did write, तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लग रही है डिड के साथ। क्लियर? और पास्ट टेंस की बात हो रही है। तुम कड़ी मेहनत करते ही तो थे, you did work hard, ये सारे के सारे जो एग्जाम्पल्स हैं ये पास्ट टेंस के हैं। तो आज हमने किस तरीके से देखा कि कहाँ कहाँ पे do, does और डिड का यूज़ होता है, क्यों यूज़ होता है, सेंटेंस में क्या बात बोली गई होती है तब इनका यूज़ होता है। सो I hope आपका ये जो कन्फ्यूजन है do does से रिलेटेड ये क्लियर हो गया होगा। This is all about the use of do, does and did. Thank you.